जी बीचे को और बड़ी ख़बर इस वक्त आरी राजदानी पतना में आज भी खुले है स्कूल ये बड़ी ख़बर सिक्षा विभाग के आदेश के बाद पोले गए स्कूल विभाग ने रद की थी रखशा बंधन पर चुटी स्कूलों में दिख रहा है रखशा बंधन का आसर कम संख्या में स्कूल पहुंचे चातर बड़ी ख़बर बिहार सरकार के सिक्षा विभाग के चुटीयों में कटाउती के ऐलान के बाद पतना में रक्षा बंधन के दिन भी स्कूल खुले हुए है, स्कूल में रक्षा बंधन का असर साफ साफ देखा जा रहा है, आज काफी समय कम संख्या में यहां पर बच्चे स्कूल पहुंचे हैं, वहीं तय समय पर सभी टीचर्स की उपस्तिती देखी जा रही है, रक्षा बंधन के दिन कई बच्चिया भी स्कूल पहुंची हैं तस्बीर आपके सामने लेकिन संख्या बताई जारा बेहत कम है सभी सक्षक पहुंच चुके हैं और बकादा मॉनिटर इसको किया जा रहा है लेकिन कुल मिलाकर ये है कि आज तिवार का असर साफ तर पर इसकूल में देखा जा हारी है आम तोर पर सितंबर माह से दिसंबर तक 23 चुटियां जो थी वह होनी थी लेकिन अब देखिए इसमें कटाउती कर दी गई है 11 दिन चुटी जो है वह किया गया सिक्षा विभाग के दौरा देखिए इसी का जो असर है वह नजर आ रहा है इस वक्त हम मौजूद है राजक्रिय नवीन मध्य विद्याले राजवनशी नगर में पटना स्थे था ये और देखिए स्कूल जो है वो खुले हुए है तमाम टीचर्स जो है वो अपने समय पर स्कूल में मौजूद है और सुबह साड़े छे बज़े जो स्कूल की टाइमी है वो शुरू होती है स रक्षाबंदन का तेवहार है और ऐसे में जब सिख्षा वभाग के दोरा ये कहा गया कि स्कूल जो है वो आज के दिन भी खुलेंगे स्कूल बंद नहीं होगा इसका पालण जो है वो तमाम स्कूल कर रहे हैं तमाम विद्याले जो है वो और जो तमाम लड़कियां है वो भाई को राकी बान बच्चों का भी कहना है कि जो टीचर्स हैं वो भी समय पे पहुंच गया था उसका भी पालन ये बच्चे भी बखुबी कर रहे हैं और पट्णा में जितने भी स्कूल है वहां के सिक्षक जो हैं वो भी आदेश का पालन केके पाठक के आदेश के द्वारा जो पालित किया ग क्हित राओक नपत कर नापका के लिए तो जोdyं ये हैं पालन करेंव को खालन के पालन के बचस्णायप, बचस्छों के लिए हैं और रालन के स्क्राहेण के रप़ हैं इवैं और